आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ छः ऐसे kitchen tips जो आपके बहुत काम आएंगी। ऐसी छोटी छोटी प्रॉब्लम्स जो आप रोज़ फेस करते हैं, उसका इतना आसान सॉल्यूशन है कि आप चुटकियों में सारी प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर देंगे। चलिए तो फिर हमारी ये छः अमेजिंग टिप्स की शुरुआत करते हैं। आज की टिप नंबर वन, आज की पहली टिप है मिक्सर ग्राइंडर जार से रिलेटेड। मिक्सर ग्राइंडिंग जार को हम अच्छी तरह से साफ कर लेते हैं और इसे अच्छी तरह सुखा भी लेते हैं, लेकिन जो बीच का पार्ट होता है वहाँ पर हल्का सा पानी रह जाता है और जब हम इसे ढक कर रखते हैं तब इसमें अजीब सी स्मेल आती है। तो मिक्सर ग्राइंडिंग जार को अच्छी तरह से सुखाने के लिए करिए ये छोटा सा एक काम। आपका जो रेगुलर तवा है उसे गर्म कीजिए, उसके बाद गैस को बंद कर दीजिए। तवा गर्म होने के बाद इस तरह से मिक्सर ग्राइंडिंग जार को उस पर उल्टा रख दीजिए। इसे पाँच मिनट ऐसे ही छोड़ दीजिए। पाँच मिनट बाद आप देखेंगे कि आपका मिक्सर ग्राइंडिंग जार अच्छी तरह से ड्राई हो चुका है। बहुत छोटी सी टिप है लेकिन आपके बहुत काम आएगी। चलिए अब चलते हैं हमारे टिप नंबर टू पर। आज मैं शेयर करूंगी आपके साथ बहुत ही आसान तरीका कोम को क्लीन करने का। एक बकेट में थोड़ा सा पानी लिए, उसमें हैंड वॉश लिक्विड डालें। अब उसे अच्छी तरह से हाथों की मदद से पानी में डाइल्यूट करें। ध्यान रहे पानी थोड़ा सा आपका गर्म होना चाहिए। यहाँ पर मैंने गीज़र का पानी लिया है। अब इसमें हम कोम डाल देंगे दस मिनट के लिए। दस मिनट बाद अब इसे निकाल लें और कोई भी आपका जो ब्रश हो कपड़े धोने का, उससे आप इसे साफ़ करें। देखिए किस तरह से गंदगी निकल रही है। बहुत ही आसान तरीके से आप इसे साफ़ कर सकते हैं। अब इसे अच्छे पानी से धो लीजिए और ये हमारी कोम लग रही है बिल्कुल नई जैसी। तो आप भी ये वाली टिप ज़रूर अपनाएं। बारिश के मौसम में जो भिनभिनाते मच्छर है वो बहुत तंग करते हैं। इससे बचने के लिए आधा नींबू कट करें, उसमें इस तरह से लौंग को पिन करें। इस तरह से छः से आठ लौंग हमने नींबू में डाल देना है। अब इस नींबू को हमने सिंक के पास रखना है या फिर फ्रूट्स के पास भी हम रख सकते हैं जहाँ पर मच्छर बहुत आते हैं। और आप चाहे तो इसे खिड़कियों के पास भी रख सकते हैं जहाँ से मच्छर एंट्री करते हैं। बहुत छोटी सी है बट बहुत इफेक्टिव टिप है, आप इसे ज़रूर अपनाएं। अब बारी है टिप नंबर फोर की। हमारे घर पर इस तरह की ट्रॉली होती है जिसमें हम प्याज स्टोर करते हैं। सिर्फ प्याज ही नहीं बल्कि हम इसमें आलू और लहसुन को भी रखते हैं। चलिए आपके साथ शेयर करती हूँ मेरा तरीका प्याज स्टोर करने का। मेरे इस तरीके से बिल्कुल भी प्याज के जो छिलके वो बाहर नहीं गिरते हैं और ना ही गंदगी फैलती है। ट्रॉली में प्याज रखने से पहले मैं इस तरह से पेपर लगा लेती हूँ। तीनों भी सेक्शन में अच्छी तरह से पेपर को रख कर फिर इसके अंदर मैं हर अलग अलग चीज़ें भरती हूँ। इस वाले सेक्शन में मैं प्याज रखती हूँ और यहाँ पर मैं आलू रख रही हूँ। आलू और प्याज को कभी भी साथ में नहीं रखना चाहिए। प्याज की वजह से ही आलू में जो है वो फंगस आना शुरू हो जाते हैं। और यहाँ पर मैं लहसुन रखती हूँ। देखा, एक छोटी सी चीज़ करने से आपका कितना सारा काम बच जाता है। अगर आप भी ट्रॉली यूज़ करते हैं तो इस तरह से पेपर लगाएं और अपनी टाइम और एनर्जी ज़रूर बचाएं। चलिए अब चलते हैं टिप नंबर फाइव की ओर। अगर आप ये वाली प्रॉब्लम फेस करते हैं कि आटे के ऊपर पपड़ी जम जाती है और फिर उसकी वजह से आपकी चपाती सही से नहीं बनती, तो इस प्रॉब्लम से बचने के लिए ये वाली टिप अपनाएं। जब आपने चपाती बना ली हो और आटा बच जाए तब इसे इस तरह से अच्छी तरह से मसल कर रखें। फिर इसे अच्छे एक एयर टाइट कंटेनर में रखें, ऊपर से तेल लगाएं, फिर इसका ढक्कन लगाकर इसे फ्रिज में रख दें। अब आपके आटे पर बिल्कुल भी पपड़ी नहीं जमेगी और इससे चपाती भी अच्छी बनेगी।
देखा कितने आसान था। चलिए अब चलते हैं हमारी आखिरी टिप की तरफ, टिप नंबर सिक्स। अरे अरे दूध, जब तक हम ये बोलते हैं तब तक दूध नीचे गिर चुका होता है। ये वाली प्रॉब्लम रोज़ हर कोई ना कोई फेस करता है। जब हम बड़े बर्तन में दूध को उबाल लाते हैं तब इतनी प्रॉब्लम नहीं होती। सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम तब होती है जब हम छोटे बर्तन में इसे उबाल लाते हैं। तो दूध बर्तन से गिरे नहीं, इसलिए करिए ये छोटा सा काम। हर एक के घर में इस तरह से वुडन स्पैचुला होता ही है। अगर ना हो तो आप स्टील का चम्मच भी यूज़ कर सकते हैं। जब आप दूध उबाल आने के लिए रखें तब इस तरह से इस स्पैचुला को इसके ऊपर रख दें। जब दूध में उबाल आना स्टार्ट हो जाएगा तब इस स्पैचुला को टच करके फिर से वो नीचे चला जाएगा और बिल्कुल भी दूध बर्तन से बाहर नहीं आएगा। मैंने ये करके देखा है इसीलिए आपको बता रही हूँ। आप भी ज़रूर अपना ये छोटे मोटे टिप्स और आपकी लाइफ को ईजी करें। I hope आपको आज के टिप्स अच्छे लगे होंगे। आपको आज का वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल Cook Mentor को जरूर सब्सक्राइब करें। चलिए मिलती हूँ आपसे अगले वीडियो में और भी कई अमेजिंग टिप्स के साथ। Till then take care and bye.